जैसा कि आप लोग जानते हैं कि marketing mix में जो 4 P's हैं उनमें जो पहला P है वो product कहलाता है और कुछ लोग तो ये कहते हैं यानि experts कुछ experts ये कहते हैं कि product marketing में या marketing mix में central P की हैसियत रखता है हम इस से पहले बहुत सारी discussion generally marketing के different concepts के बारे में कर चुके हैं हम ये देख चुके हैं कि marketing क्या होती है marketing के अंदर क्या होता है और marketing के बाहर क्या होता है और marketing किस तरह से काम करती है अब हम अपनी discussions को जिस तरफ ले जा रहे हैं वो हमारी discussion of specialized P's है यानि जो marketing mix जो के marketing strategy भी कहलाती है उसकी जो specialized discussion है उसके बारे में हम बात करेंगे और आज हम जिस specialized P के बारे में अपनी discussion को शुरू कर रहे हैं वो product है और अब हमारी discussion कुछ देर के लिए product और उससे related concepts के मतलिक रहेगी अब आप सब लोग जानते हैं कि आपके पास screen में जो heading appear हो रही है उसमें product, brand and services तीन चीज़ें लिखी हुई है आप ये समझ सकते हैं कि हमारी discussion जो है वो product से होती हुई brands और services को touch करेगी हम products को समझेंगे उसके बाद brands पर बात करेंगे services को discuss करेंगे और फिर हम new product development process और फिर product life cycle के मतलिक discuss करेंगे देखिए product क्या चीज़ होती है आप सब लोग इस से पहले इस चीज़ को किसी हद तक पढ़ चुके हैं कि product is something which is offered by marketing to the market to satisfy needs यानि जरूरियात को पूरा करने के लिए जो कुछ भी marketing offer करती है to the market और the target market उसको हम product कहते हैं असल में जब भी हम लफ्स product इस्तमाल करते हैं तो हमारे जहन में मस्नुवात जिसका उर्दू में हम मतलब समझते हैं तो हमारे जहन में goods and services आ जाती है goods वो जो के tangible items होती हैं जैसे के सावन है, toothpaste है और services जो के intangible होती हैं जैसे के telephone service जैसे के transportation service तो हमारे जहन में ये दो चीज़ें आती हैं देकिन marketing में यानि जदीद marketing में जो product है इसका concept सिरफ goods and services से ज्यादा broad है स्क्रीन पे दी गई definition पे हम कुछ देर के लिए गोहर करेंगे ताके हम comprehensively ये समझ सकें कि लफ्स product के अंदर क्या क्या चीज़ें शामिल हैं देखिए product को इस तरह समझना इसलिए भी ज़रूरी है कि अब marketing जो है वो अपने scope के इतबार से सरफ commercial या profit for profit organizations ही इस्तमाल नहीं करती हैं बलके non-profit या not for profit organizations इवन के जो governmental organizations हैं वो भी marketing इस्तमाल करती हैं तो आईए देखते हैं कि product क्या है तो product is anything that can be offered in a market यानि कोई भी ऐसी चीज़ जो किसी market को offer की जा सकती है अब आप ज़र गोर कीजिए इस चीज़ के उपर किसलिए for attention number one for attention acquisition number two acquisition use or consumption that might satisfy a need or want यहां पर चार बातें काबले गोर हैं number one attention number two acquisition number three use consumption और उसके साथ आप गोर कीजिए कि आप हर उस चीज़ को product कहेंगे एक चीज़ वो जो किसी जरूरत को किसी need या want जरूरी नहीं है कि need और want जो उसका तालुक किसी physical चीज़ के साथ ही हो वो कोई चीज़ नजरियाती भी हो सकती है यानि वो चीज़ non-physical भी हो सकती है यानि आप यह देखिए कि कोई भी ऐसी चीज़ जो किसी जरूरत को किसी ख़ाहिश को पूरा करने की सलाहिज़ रखती हो और उसको आफर किया जाए ताके लोगों की attention हासिल की जा सके उनकी उनसे कुछ acquire किया जा सके और वो जो चीज़ आफर की जा रही है उसको इस्तमाल किया जा सके यानि अगर आप गोर करें तो फिर हमारी जो product है उसके scope में सिर्फ goods and services ही नहीं आती है बलके इसके scope में तो फिर ideas भी आ जाएंगे इसके scope में तो फिर ideologies भी आ जाएंगी इसके scope में तो फिर बहुत सरी ऐसी चीज़ें आ जाएंगी जिनको generally हम कबूल नहीं करते हम जो ही आगे बढ़ेंगे तो हम इन चीज़ों के बारे में मजीद गुफ्तुगू भी करेंगे अभी आपको सिर्फ यह याद रखना है कि product marketing की central entity है जो offer की जाती है इसलिए ताके जो target market है उसकी जरूरियात को पूरा किया जा सके अच्छा अगली चीज़ जो बहुत अहम है वो है experiences देखिए products offer की जाती है जो products इस्तमाल होती है तो उसके नतीजे में क्या पैदा होता है उसके नतीजे में experience पैदा होता है आप खुद अपनी मिसाल लीजिए आप कहीं से कोई चाकलेट खरीते हैं कहीं से आइसक्रीम खाते हैं कहीं से जूते खरीते हैं वो जो कुछ भी आप खरीते हैं या आप किसी को मिलते हैं या आप कोई movie देखते हैं या आप कोई किताब पढ़ते हैं तो ये जो इस्तमाल आपने कर लिया चीजों को, इसके नतीजे में कुछ फीलिंग्स पैदा होती हैं, वो अच्छी भी होती हैं और बुरी भी होती हैं, वो असल में आपका experience होता है, या रखिएगा, products जो होते हैं, उनके साथ आपके experiences associated होते हैं, यही वो experiences होते हैं, जो ये बताते हैं, कि एक customer किसी product के साथ relationship में दाखिल होगा या दाखिल नहीं होगा, इसलिए तो कहा जाता है, कि marketing is all about managing the customer experiences, हम इसके बारे में लेटर उन बात करेंगे, अभी हम ये बात करना चाहते हैं, कि जो एक product है, उसके different levels कौन कौन से होते हैं, तो आप अगर screen पे गौर कर सकें, तो आपके सामने जो diagram नदर आ रही है, इस diagram में आप देखते हैं, कि तीन circles हैं, एक बिलकुल inner circle है, जहां पर अगर आप गोर करें, तो जो inner circle है, वो number one circle है, वहां पर आप देखें तो core customer value लिखी हुई है, अच्छा उसके बाद दूसरा circle है, जिसको हम कह सकते हैं कि middle circle, और आप देखें कि उसको heading का तोर पर actual product लिखा हुआ है, उसके बाद तीसरा circle है, जिसकी heading augmented product लिखी हु हैं, असल में उसके तीन levels होते हैं, जो पहला level है, वो core customer value है, मैं इसकी मिसाल ये देता हूँ, कि हमें दान साफ करने हैं, उसके लिए हमें tut paste चाहिए, या हमें अपने हाथ साफ करने हैं, और उसके लिए हमें अपने हाथ धोने हैं, तो उसके लिए हमें soap या साबन की जरू इसी तरह से जो आपकी टूथ पेस्ट है उसकी कोर वैल्यू जो है वो आपका दांतों को साफ करना है यह तो इसकी कोर वैल्यू होगी और इसको कहते हैं कोर लेवल आफ दी प्राड़क्ट लेकिन क्या आप टूथ पेस्ट जब जाते हैं तो आपको ऐसे ही मिल जाती है यह सा आप खरीगते हैं उसका एक brand name होता है उसका एक quality level होता है वो आपको एक packaging में मिलते है फिर उसका एक design होता है और उसके कुछ features होते हैं तो आप देखिए कि जो core value है वो दरसल में वो तो आप जो हासल करते हैं वो है ही है वो दान्तों का साफ करना है या हाथों का धोना है लेक उसका एक brand name भी होता है तो कहते हैं कि brand name, quality, packaging, design और features मिलते हैं तो असल में वो actual product है तो याद रखिए हम हासल तो core benefit करते हैं लेकिन market से हम खरीदते क्या है actual product हमें मिलती है अचा अप actual product के साथ अगर हम देखें तो चार और चीज़ें outer circle तीसरे circle में लिखी हुई है एक product support है जो कि after sales service होती है फिर delivery है यूर credit लिखा गया है वारंटीज है और after sales service है आप गोर कीजिए तो असल में तमाम products में तो यह augmented का portion नहीं होता लेकिन जो हमारी shopping products होती हैं या किसी हद तक आप कहें जो हमारी specialty products हैं यह जो दोनों लफ़ज मैंने इस्तमाल किये हैं इनके हम तफस प्राइजने की बात यह है कि आप असल में जो product लेकर आते हैं उसके एक से ज्यादा levels होते हैं हम हासल तो core benefit करते हैं लेकिन product हम जो खरीडते हैं वो actually हम लाते हैं और उसमें augmented parts भी होते हैं अच्छा यह आपको क्यों बताया गया है भई आपको यह इसलिए बताया गया है कि जब आप as a marketer products design करेंगे तो आपको एक ख्याल रखना है कि आपको product design करते हैं इन तीनों levels को consider करना होता है मुझे उमीद है कि आपको यह बात तो clear हुई कि एक जो product है उसके levels कौन कौन से होते हैं अच्छा अब एक और बात जाया रखिएगा कि जो products होती हैं आम तोर पे व तो याद होगी कि marketz भी दो तरा की होती हैं चो चीज़ों को इसलिए खरीदे हैं कि खुद इस्तेमाल कर सकें और दूसरी business market होती है जि चीज़ों को इसलिए खरीदे हैं कि उनसे फदर चीज़ें बना सकें या उनको resale कर सकें तो goods भी generally अजीज़ान बात डू तरा की होती Thank you very much.